डियर स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में पाठ एक यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास के संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को बताएंगे जो बोर्ड एग्जाम दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। बोर्ड एग्जाम में इस तरह से प्रश्न आते हैं, तो इन प्रश्नों को कैसे आप हल करोगे, किस तरह से करोगे आप, तो इन प्रश्नों के संदर्भ में हम लोग चर्चा करेंगे और देखेंगे कि ऐसे प्रश्नों के उत्तर किस रूप में दिए जाएंगे। तो आइए हम लोग अपने वीडियो में ऐसे प्रश्नों को देखें।
एकीकरण
बिस्मार्क की क्या भूमिका थी, तो इसका आंसर हम लोग देखेंगे। बिस्मार्क ने जर्मनी के एकीकरण के लिए नई नीति अपनाई, जिसके चलते उसने man of the blood of and iron भी कहा जाता है। उसने जो है रक्त एवं लौह नीति का पालन किया, यानी युद्ध एवं तलवार में विश्वास करता था। बिस्मार्क जनतंत्र का विरोधी और निरंकुश शासन का समर्थक था। वह राजतंत्र पर किसी भी प्रकार का संवैधानिक प्रतिबंध नहीं लगाना चाहता था। उसे संसद, संविधान और के आदर्शों से घृणा थी। उसका विश्वास था कि जर्मनी के भाग्य का निर्माण राजा ही कर सकता है। तो इस तरह से राजा में अपना जो है विश्वास रखता था और उसी के आधार पे जो है शासन व्यवस्था को संचालित करना चाहता था। जर्मनी के भाग्य का निर्माण राजा को मानते हुए वो अपने कार्यों को संपादित किया। उसने क्रांतिकारियों और उदारवादियों की कटु आलोचना की। तो यानी बिस्मार्क जो था वो क्रांतिकारियों का आलोचक था, क्रांतिकारियों की आलोचना करता था, उदारवादियों की भी आलोचना करता था। बिस्मार्क का उद्देश्य, जो मुख्य उद्देश्य था, उसने प्रशा को शक्तिशाली राष्ट्र बनाकर उसके नेतृत्व में जर्मनी का एकीकरण करना था। तो एक प्रकार से बिस्मार्क कह सकते हैं कि प्रशा को जो है बहुत ज़्यादा शक्तिशाली राष्ट्र बनाना चाहता था और उसी के नेतृत्व में जर्मनी का एकीकरण करने का कार्य प्रारंभ करना चाहता था। उसका उद्देश्य ऑस्ट्रिया को जर्मन परिसंघ से बाहर निकालना था, क्योंकि एकीकरण के मार्ग में ऑस्ट्रिया सबसे बड़ा बाधा था। साथ ही वह जर्मनी को यूरोप के प्रमुख शक्ति बनाना चाहता था। उसने प्रशा की सेना का संगठन कर उसे यूरोप में शक्तिशाली राष्ट्र बना दिया। तो इस तरह से इसके माध्यम से अपने कार्यों को संपादित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मनी के एकीकरण की कौन-कौन सी बाधाएं थी? इसका उत्तर देखेंगे। जर्मनी के एकीकरण की प्रमुख बाधाएं इस प्रकार थी, जैसे फर्स्ट, जर्मनी की समस्याओं में ऑस्ट्रिया का अनावश्यक होना। तो ये जो है ये मुख्य एक बाधा थी कि ऑस्ट्रिया जो है अनावश्यक जो है हस्तक्षेप करता था। सेकंड, जर्मनी के राज्यों में आर्थिक, सामाजिक तथा राजनीतिक असमानता थी। थर्ड पॉइंट, इंग्लैंड भी फ्रांस की तरह जर्मन राज्यों में अपनी रुचि बनाए हुए था और वह जर्मन के उत्तरी राज्यों में अक्सर हस्तक्षेप करता रहता था। नेक्स्ट पॉइंट, जर्मन के अधिकांश राज्यों की सैनिक शक्ति कमज़ोर थी।
नेक्स्ट पॉइंट, जन सामान्य में जागरूकता का अभाव था और जर्मन के दक्षिण राज्यों में पोप का प्रभाव था, जो जर्मन के एकीकरण में सबसे बड़ी बाधा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मनी के एकीकरण के कौन-कौन से सहायक तत्व थे? तो इन सहायक तत्वों को देखेंगे। जर्मनी के एकीकरण में फर्स्ट सहायक तत्व था जालवरीन, जो एक संघ था जो अठारह सौ चौंतीस में प्रशा राज्य की पहल पर एक शुल्क संघ जालवरीन नाम के रूप में स्थापित किया गया और इस संघ में लगभग सारे जर्मन राज्य शामिल हो गए थे। तो ये शुल्क संघ था, जैसे आजकल के समय में शुल्क रखता है, विदेशों से जो भी आयातित निर्यातित चीज़ें होती हैं शुल्क लगता है। तो इस तरह से इस टाइम में भी इस तरह की व्यवस्था थी कि हर राज्य में शुल्क न देना पड़े, एक ही संघ के माध्यम से सभी राज्यों को एक टैक्स दी मतलब लगे। बौद्धिक आंदोलन हुए थे इस टाइम में, दार्शनिकों इतिहासकारों द्वारा आंदोलन किए गए थे, साहित्यकारों और कवियों द्वारा, बुद्धिजीवियों के द्वारा। तो इस तरह से एकीकरण का कार्य करने में इनका विशेष योगदान था। अगला है औद्योगिक विकास। औद्योगिक विकास के माध्यम से भी एकीकरण कार्य किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण में सबसे बड़ा बाधा कौन था? शॉर्ट क्वेश्चन आता है बोर्ड एग्जाम में, इस तरह से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि इटली एकीकरण में सबसे बड़ा बाधक कौन था? ऑस्ट्रिया था। तो ये बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही शॉर्ट क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, रिपीट होने वाला ये प्रश्न है। तो इस तरह से इटली के एकीकरण में सबसे अधिक बड़ा बाधक ऑस्ट्रिया था। सेकंड क्वेश्चन है, कौन सा राज्य जो था इटली के एकीकरण की अगुवाई की थी? ये भी महत्वपूर्ण है। तो राज्य क्या नाम क्या है? सार्डिनिया पिडमोंट। ये राज्य ने इटली के एकीकरण में अगुवाई की थी। महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अगले क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं, इटली की समस्या को अंतर्राष्ट्रीय किसने बनाया था? इसका आंसर है काउंट काबूर इटली की समस्या को अंतर्राष्ट्रीय समस्या बना दिया। तो इस तरह से बोर्ड एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, इसको अवलोकन करेंगे, मनन करेंगे। अगले प्रश्न में हम लोग चलते हैं, इटली के एकीकरण का श्रेय किसे दिया जाता है? इसका उत्तर है इटली के एकीकरण का श्रेय मेजनी काउंट काबूर को और गैरीबाल्डी को दिया जाता है संयुक्त रूप से। तो इस तरह से इस, तर, इस आंसर को ऐसे करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं कि किस तरह से जो है इटली के एकीकरण की तलवार किसे कहा जाता है? प्रश्न है। तो इसका उत्तर होगा इटली के एकीकरण की तलवार गैरीबाल्डी को कहा जाता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, विकल्पी में भी आता है और वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में भी ऐसे प्रश्न बोर्ड एग्जाम में आते हैं। तो इस तरह से एक ही प्रश्न से आपके दो दो प्रश्न रेडी रहते हैं, विकल्पी क्वेश्चन भी आप इसी से आसानी से कर सकते हो अगर इस तरह से आप लर्न रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यंग इटली की स्थापना किसने की थी? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से। यंग इटली की स्थापना 1831 ईस्वी में जोसेफ मेजनी ने किया था। सबसे महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। यंग इटली की स्थापना जोसेफ मेजनी ने 1831 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल कुर्ती सेना का गठन किसने किया था?
गैरीबाल्डी ने लाल कुर्ती नाम की सेना का संगठन किया था। तो इस तरह से प्रश्नों के क्रम में जो भी बोर्ड एग्जाम में इस तरह से प्रश्न आते हैं उनको लर्न रखेंगे। कार्बोनरी सोसाइटी का संस्थापक कौन था? कार्बोनरी सोसाइटी का संस्थापक गिबर्टी था। ये विकल्पी में भी क्वेश्चन आता है, वेरी इंपॉर्टेंट, और शॉर्ट क्वेश्चन में, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में भी आता है इस तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो ये प्रश्न विकल्पी भी है और वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में भी महत्वपूर्ण है। इटली के एकीकरण की शुरुआत लोम्बार्डी और सार्डिनिया के राज्यों के मिलने से हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलेंगे। इटली का जन्म कब हुआ था? इटली का जन्म 2 अप्रैल 1860 ईस्वी से माना जाता है। तो इस तरह से बोर्ड एग्जाम में इतने सारे क्वेश्चन हैं फर्स्ट लेसन से। यूरोप के संदर्भ में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, जिनमें से ये सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं। विकल्पी क्वेश्चन वेरी शॉर्ट क्वेश्चन से ही बनते हैं, इसी से लघु उत्तरी, इसी से विकल्पी क्वेश्चन बनते हैं। तो अगर इस सब तथ्यात्मक प्रश्नों को अगर याद रखेंगे तो आप लॉन्ग क्वेश्चन भी कर रहे हो तो इन प्रश्नों को डेट जैसे है, किसने किया था यंग इटली के माध्यम से, उन्हीं शॉर्ट क्वेश्चन को तथ्य बना करके आप दीर्घ उत्तरी प्रश्नों को आप कर सकते हैं। तो इसमें एक टेक्निक है आपको प्रश्नों को कैसे हल करना है कि जैसे जो शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, जो विकल्पी क्वेश्चन होते हैं, उनके जो तथ्य होते हैं उनको अगर जब आप याद रखेंगे तो जब वही question very long question, long question, जब ऐसे प्रश्नों को आप करने लगते हैं तो उन तथ्यों के आधार पर ही आप प्रश्नों को बड़ा कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपने इस महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। अगली वीडियो में हम लोग आएंगे। धन्यवाद।